नमस्कार दोस्तों, ये video editorial compilation for mains का पार्ट है। आप प्लेलिस्ट में जाके एडिटोरियल की वीडियोस पेपर वाइज और टॉपिक वाइज देख सकते हो। और अगर आप दिसंबर 2019 के बाद की वीडियोस को देखना चाहते हो तो वीडियो के नीचे मौजूद ज्वाइन बटन की सहायता से आप मेंबरशिप को ज्वाइन कर सकते हो। चलिए डिस्कशन स्टार्ट करते हैं। आप जीएस पेपर थ्री के इस टॉपिक से आर्टिकल को रिलेट कर सकते हो। फेस रिकॉग्निशन सॉफ्टवेयर देखो काफ़ी चर्चा में आया जब हमारे होम मिनिस्टर अमित शाह ने पार्लियामेंट में एक स्टेटमेंट दी कि दिल्ली हिंसा में जिन्होंने दंगा किया, जिन्होंने प्रॉपर्टी को नुकसान पहुंचाया या फिर जो वायलेंस में संलिप्त हुए, उनकी पहचान की जा रही है फेस रिकॉग्निशन सॉफ्टवेयर की सहायता से। तो हमारे देश में एक छोटी सी डिबेट स्टार्ट हो गई, कितने सक्सेसफुल हैं ये फेस रिकॉग्नाइज करने वाले सॉफ्टवेयर। ये डिबेट देखो पहले ही काफ़ी देशों में चल रही है, फॉर एग्जांपल यूएसए में, यूके में। क्या पुलिस को इन फेस रिकॉग्निशन वाले सॉफ्टवेयर्स का इस्तेमाल करना चाहिए या फिर नहीं करना चाहिए? देखो पुलिस एक फॉर्मल ऑर्गेनाइजेशन बनी 150 साल पहले, तब से लेके अभी तक एक ग्लोबल कंसेंसस है कि पुलिस चार्टर सिर्फ पब्लिक प्लेसेस में पीस इस्टाब्लिश करने तक सीमित नहीं रहना चाहिए। फोकस होना चाहिए पुलिस का क्राइम प्रिवेंशन पर भी और क्राइम डिटेक्शन पर भी। क्राइम प्रिवेंशन मतलब क्राइम को होने से रोका जाए और क्राइम डिटेक्शन मतलब क्राइम हो गया है तो उसे डिटेक्ट किया जाए और अपराधी को सजा दिलवाई जाए। क्राइम प्रिवेंशन हालांकि मुश्किल होता है, क्राइम डिटेक्शन रिलेटिवली इजी होता है, लेकिन देखो इतना इजी भी नहीं होता है। अक्सर लोग ये शिकायत रहती है कि पुलिस के पास इतनी ज़्यादा मैन पावर होती है, पुलिस लेटेस्ट टेक्नोलॉजी अडोप्ट कर सकती है, बावजूद इसके क्राइम को सोल्व करने की जो सक्सेस रेट है वो कम क्यों है? अभी देखो 30 से 40% केसेस ही पुलिस के द्वारा सोल्व किए जाते हैं एवरेज के तौर पर, और कई कई जगहों पर तो ये रेशो जो है बहुत ज़्यादा कम है। इवन जो सेंसेशनल केसेस होते हैं वो केसेस जिन पर मीडिया का काफ़ी ज़्यादा ध्यान होता है, पब्लिक का काफ़ी ज़्यादा ध्यान होता है, बहुत बार ऐसे केसेस भी पुलिस के द्वारा सोल्व नहीं किए जा सकते। बट देखो प्रॉब्लम ये है, पुलिस जब नई नई इनोवेशन को एडोप्ट करना चाहती है ताकि ये इंश्योर किया जा सके ज़्यादा से ज़्यादा क्राइम सोल्व हो, तब लोग ही विरोध करने लगते हैं। लोग कहते हैं ये जो टेक्नोलॉजी पुलिस इस्तेमाल कर रही है ये सही नहीं है, इससे जनता को नुकसान होगा। एग्जाम्पल देते हैं राइटर फेस रिकॉग्निशन सॉफ्टवेयर, जिसका इस्तेमाल अभी यूएसए में और यूके में किया जा रहा है क्रिमिनल्स को पकड़ने के लिए। होता क्या है, देखो पुलिस के पास एक डेटाबेस होता है जिसमें पिक्चर्स होती हैं, इमेजेस होती हैं क्रिमिनल्स की या फिर जिन पे शक है उनकी। उन पिक्चर्स को मैच किया जाता है पब्लिक प्लेसेस से जो तस्वीरें पुलिस के द्वारा कैमरा से ली जाती हैं, तो अगर कोई तस्वीर मैच हो जाती है तो मतलब पुलिस को जिस अपराधी की तलाश थी वो मिल गया। फिर पुलिस अतिरिक्त मेजर्स का इस्तेमाल करती है ये इंश्योर करने के लिए कि इसी पर्सन ने क्राइम किया है। समझ गए? मतलब सिर्फ उन्हीं लोगों की फेस को मैच किया जाता है जो पुलिस के पास डेटाबेस मौजूद है, या तो उन पर शक होता है या फिर वो क्रिमिनल्स होते हैं। लेकिन दो वजहों से विभिन्न एक्टिविस्ट ग्रुप्स के द्वारा इन फेस रिकॉग्निशन सॉफ्टवेयर्स का विरोध किया जाता है। पहला रीजन कि देखो, ज्यादातर बार पुलिस के द्वारा यूएसए की हम बात कर रहे हैं, नॉन वाइट, ब्लैक्स, दूसरे एथनिक ग्रुप्स या फिर माइनॉरिटीज के लोगों को पकड़ा जाता है इस सॉफ्टवेयर की सहायता से। जबकि देखो, इसके जवाब में राइटर ये कहते हैं, देखो सॉफ्टवेयर जो है वो रैंडम ढंग से पिक्चर्स लेता है, किसी एक एरिया पर फोकस नहीं करता और सिर्फ उन्हीं फेसेस को मैच किया जाता है जो पुलिस के डेटाबेस में मौजूद होते हैं। तो ये जो आरोप लगता है कि जानबूझ के माइनॉरिटी ग्रुप्स के लोगों को हरास किया जाता है इन फेशियल रिकॉग्निशन सॉफ्टवेयर की सहायता से, ये आरोप गलत है। दूसरा जो आरोप लगता है इन फेशियल रिकॉग्निशन सॉफ्टवेयर के अगेंस्ट कि इससे प्राइवेसी का वायलेशन होता है। इसके जवाब में आर के राघवन बोलते हैं कि देखो, वैसे भी आज के समय में जगह-जगह पर सीसीटीवी कैमराज लगे होते हैं, तो आप न जाने रोड से गुजरते वक्त कितने सीसीटीवी कैमराज में आपका फेस कैप्चर हो जाता है। और जब क्राइम को सोल्व करने के लिए पुलिस इन सॉफ्टवेयर्स का इस्तेमाल करें, उसमें आपका फेस कैप्चर हो तो कुछ गलत नहीं है। और देखो, जब पुलिस ऐसा करेगी, मतलब फेशियल रिकॉग्निशन सॉफ्टवेयर का इस्तेमाल करेगी, तो एक मैकेनिज्म भी होता है। जैसे यूके में होता क्या है, डेटा को उसी समय डिलीट कर दिया जाता है और अगर कोई फेस मैच भी हो जाता है, फर्दर क्राइम इन्वेस्टिगेशन के लिए उस पर्सन की आवश्यकता नहीं है, तो वो इमेजेस भी डिलीट कर दी जाती हैं। समझ गए? मतलब देखो, फोन में हम डेटा स्टोर करके रखते हैं, आरोप लगता रहता है जो चाइनीज फोन्स हैं वो हमारे डेटा का गलत इस्तेमाल कर लेती हैं, तो उनसे भी तो हमें खतरा है। जबकि यहाँ पर तो पुलिस पूरा भरोसा दे रही है कि हम आपके डेटा को उसी समय डिलीट कर देंगे और भरोसा देते हैं किसी भी अन्य यूज के लिए आपका डेटा इस्तेमाल नहीं होगा जिस उस डेटा में जिसमें आपका फेस कैप्चर हुआ है। तो कहने का मतलब यही है कि फेस रिकॉग्निशन वाले सॉफ्टवेयर का इस्तेमाल अगर होता है, किया जाता है पुलिस के द्वारा, तो इसमें कुछ गलत नहीं है, लेकिन एक स्ट्रॉन्ग मैकेनिज्म होना चाहिए कि डेटा साथ के साथ डिलीट कर दिया जाए और डेटा का गलत इस्तेमाल ना हो, प्राइवेसी का पूरा ख्याल रखा जाए। दूसरा, एल्गोरिथम अच्छा हो, मतलब किसी भी प्रकार से ऐसा ना हो कि माइनॉरिटी एरियाज पर ये सॉफ्टवेयर फोकस करता हो या फिर अनावश्यक रूप से माइनॉरिटी ग्रुप्स या फिर दूसरे ग्रुप्स की हरासमेंट होती हो इन सॉफ्टवेयर से, ये इंश्योर करना भी जरूरी है। इंडिया में भी आने वाले समय में इन फेशियल रिकॉग्निशन सॉफ्टवेयर्स का इस्तेमाल हो सकता है, उससे पहले प्रॉपर चेक्स रखना बहुत ज़्यादा जरूरी है ताकि गलत इस्तेमाल ना हो। इस डिस्कशन में फिलहाल इतना ही है। Thank you, thank you very much for discussion.